एक ऐसा शहर जो अपनी हसीन वादियों के लिए जाना जाता है एक ऐसा शहर जहाँ चारों तरफ हर्याली और रंग बिखरे हैं उची उची पहाडियां और जहरने जिस शहर की पहचान है जहांके दिलकश नजारे हर किसी को अपनी ओर खीचते हैं उस दारजिलिंग को मानो किसी की नजर लग गई है एक चिंगारी से चल उठा दारजिलिंग विरोद की आग में छुल सा एक खुबसूरत शहर भाशा के नाम पर भड की हिंसा ने यहां उथल उथल बचा दिया है अब यहां परेटर को की जगे पुलिस और प्रदशकारी नजर आ रहे हैं अमन और शान्थी के गीत काने वाली फिजा में नारे गूज रहे हैं जहां लोगों को सुकूर महसूस होता था अब घुटन होने लगी है सवाल यह है कि आखिर दो हफ़तों से क्यों देख रहा है तार चिलिंग यह महज नाराजगी का नतीजा है या पिर इसके पीछे है राजनीतिक साजिश तो सवाल यह है कि यह कौन है जो दार चिलिंग में आग भड़का रहा है दार चिलिंग में जो कुछ भी हो रहा है उसका जिम्मदार कौन है कौन है जो इसके नाम पर राजनीतिक कर रहा है दार चिलिंग में दस दिनों से हालात में काबू है लाख कोशिशे हुई बावजूद लोगों के घुस्सा थमने का नाम नहीं ले रहा है बारिश के बीच तक लोगों का प्रदर्शन जारी है ये दो तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं जो लोगों के घुस्से को साफ जाहर कर रही है फिलाल इंटरनेट सेवाय तक वहाँ पर बाधosureत कर दी गई है और जहां पर टूरिस्टों का हुजूम देखा जाता था वहाँ पर प्रदर्शन कारियों का हुजूम देखा जाता है और उन सड़कों पर जहां हस्ते मुस्कुराते चेहरे दिखते थे और आखर क्यूं सालों से शांती पूर्वक गोर्खालेंड की मांग करने वाले लोग अचानक उग्रग हो गए हिंसक हो गए क्या सिर्फ एक भाशा के नाम पर हम आपको बताएंगे दार्जिलिंग में हिंसा और हंगामे के पीछे की यह हकिकत पहले आगजनी फिर पत्थर बाजी फिर हुआ प्रदर्शिंग और अब पोस्टर वॉर्ड तार्जिलिंग में अलग गोर्खालेंड की मांग जादी है लेकिन इस मांग का तरीका बदलता जा रहा है ऐसा लग रहा है जैसे दार्जिलिंग के फिजा में अचानक बदलाव आ गया है कुछ दिन पहले तक जिस दार्जिलिंग में हंगामा बर्पा था गाड़ियों को आग लगाई जा रही थी सरकार के विरूद में पुतले फूके जा रहे थी प्रदर्शिनकारी और पुलिस के बीच भड़न थू रही थी गोर्खालैंड के समर्थक पत्थर बड़सा रहे थे और पुलिस आसू गैस के गोले छोड़ रही थी अब वहाँ पोस्टर का सहारा लिया जा रहा है जी हां ये तस्वीरें देखकर आपको भले ही यकीन ना हो मगर ये दार्जिलिंग ही है जहां युआ अबलग तरीके से विरूद जता रही है हिंसा की आग फिलाल थमसी कही है लेकिन पोस्टर वार शुरू हो चुका है गोर्खा लैंड की मांग कर रहे प्रदर्शनकारी पोस्टर लगा रहे है जिस पर बड़े बड़े अक्षरों में लिखा है इन युआओं का मकसद पोस्टर के जरिये दार्जिलिंग में रहने वाले गोर्खा समुदाय के लोगों के साथ-साथ देश भर में अपनी मांग को पहुँचाना है यह सब यूथ कर रहे हैं यह सब डार्जिलिंग के लोगों को या सब वर्ल के लिए और हाँ नेपाली आदमी को मतलब जगाने के लिए अपना ये गोर्खाली का दिमैंड गोर्खाली का दिमैंड हमारा जो टिमैंड वही करना चाहते है सिर्फ पोस्टर ही नहीं गीत संगीत के जरिये भी युवा अपना संदेश सत्ता के गल्यारों तक महुचाने की कोशिश कर रहे हैं ये तस्वीरें दार्जिलिंग के मॉल रोड की हैं जहां हजारों की संख्या में लोग जुटे इनमें युवाओं की साथ-साथ भुजुर्ग और महिलाएं भी शामिल हुई सभी एक सुर में सीधे शब्दों में अलग गोर्खालान राज्य की मांग रख रहे थे हलांकी इस जुलूस के पीछे इन लोगों का एक और मकसद मंगलवार को वे पुलिस फारिंग का विरोज जताना भी है कि असमें में जो कुछ हुआ इस जूख रहा है कि लेकिन हूं लोग जो सेए भारत है अछे कर रहा है कि हम लग क्यों की एक दूसरे को उठाने वाले उसकर मदद करने वाले , और अब दूसरों को विश्वास करने वाले कि हम सा 수 ten कि एक कामरे बेक अलग राज्य हो और अपना इक स्टर मोई भू और यूख आप दर्झी लेंग से चली यह भू घु भात कंचा का विए सब्सक्राइब 1997 से सुरू हो क्या रहा है तो हमारा यही है कि ना तो हम बंगाल के साथ हैं ना हम culturally similar हैं ना linguistically similar है तो हम जो भी कह रहे हैं कि हम constitutional framework में बैट के Article 3 के हिसाब से हम अपना demand रख रहे हैं दार्जलिंग के दामन पर हिंसा की जखमा भी ताजा है लेकिन यहां के हालाद धीरे धीरे बदलते दिख रहे हैं उम्मीद की जानी चाहिए कि आने वाले दिनों में दार्जलिंग फिर हसी खुशी से गुलजार होगा टीम निउसनेशिट पर दार्जलिंग तभी हसी खुशी से गुलजार होगा जब परेटन वहाँ पर बहालोगा क्योंकि परेटन ही कमाई का जरिया है लेकिन सड़क से लेकर, हजल से लेकर रेस्ट्राव तक झब खामोशी पसरी हो जब परेटक ना के बराबर हो और हो भी तो जहां तहां कैद हो और ट्रेन के पहिये रुके हूए हो वहाँ पर लोग दारजिलिंग छोड़ कर जाने को मजबूर है बंगाल का ताज कहा जाने वाला दारजिलिंग इन दिनो सुलग रहा है देश में बड़े टूरिश्ट प्लेस के तौर पर अपनी अलग पहचान रखने वाले दारजिलिंग में इन दिनों पर्याटन का बुरा हाल है जिन सडकों पर पर्याटक घूमते नजर आते थे वहाँ अब या तो सन्नाटा है या फिर सुरक्षबल के जवान तैनाथ है होटल रेस्टरा में खामोशी चाई हुई है ट्रेन और गालियों के पहिये थमे हुए है ये तस्वीरे इस बात की गवा हैं कि किस तरह दरजले अपने बुरे दोर से गुजर रहा है दरसल अलग गोर्खा लैंड श्टेट की मांग को ले कर गोर्खा जन्मुक्ती मोर्चा की बेमियादी हर्ताल अभी भी जारी है करीब हफते भर से दरजलिंग के तमाम दुकानों में ताले लगे हुए हैं गालियों की आवजाही बंध है जिसका नतीजा ये हुआ है कि जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है खाने पीने की चीजों की किल्लत हो गई है रोजमर्रा के सामानों की कीमते आसमान चू रही है जिसकी वज़ा से दरजलिंग से लोग पलायन कर रहे है एसा नहीं कि सिर्फ बाहर से रोज़गार की तलाश में यहां आए लोगों को ही तकलीफे है मुश्किले दरजलिंग के स्थानिय निवासी भी जेल रहे हैं मगर तमाम परिशानियों के बीच वो अपनी मांग पराड़े है पुब्लिक का डिमान है हाला की पिछले 24 घंटों में छिटपुट घटनाओं को छोड़ कर कोई बड़ी घंसक वारदात तो नहीं हुई है मगर फिर भी हाला तनावपून है जिसे देखते हुए पूरे दरजलिंग में सुरक्षाबलों की भारी तैनाती की गई है सवाल ये है कि दरजलिंग में भणकी इस आग के जिनमेदार कौन है क्या राज सरकार और केद्र सरकार के बीच सामंज़त से नहीं बैठने से इस समस्या का समाधान नहीं निकल पा रहा सवाल इसलिए भी उठ रही है क्योंकि दरजलिंग में हुए हिंसक आंदूलन की भी पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री मम्ता बैनर जी नीदर लैंड चली गई है टीम नीज नेशन पर माना ये जा रहा है कि दरजलिंग के आज जो हालात हुए है राजनी थी उसके पीछे वज़ए है एसी में दारजलिंग की कौन सोच रहा है दारजलिंग की ये आग सियासी है इसकी जड़ में छुपी है वो राज़नी जिसका शिकार दारजलिंग और आसपास की जन्ता हुई है बताया जा रहा है कि शेहर में हिंसा का महौल एक आometer नहीं बना बल्कि इसको भड़काने की मुकमल साजिश रची गई दिरसल अरग गोर्था लेंड की मांग नहीं नहीं बल्कि ये कई साल पहले से उठती रही है लेकिन इस मांग को लेकर दार्जलिंग में पहले कभी हिंसा नहीं भड़की ये पहली बार है जब यहां हालात बेकाबू हुए है ऐसे में सवाल ये उठता है कि क्या दो हफ़ते से बंद और आगजनी का जो सिलसिला यहां चल रहा है उसकी पढ़कता पहले से लिखी जा चुकी थी आपको बता दे कि हिंसा के पीछे कई कार्णों को जम्यदार बताया जा रहा है पहला कारण पात जुनको ममता बनर जी ने जीटिये यानी गोर्खा टेरिटोरियल एडमिनिस्टेशन में वित्तिये गरबडियों की बात कही थी गोर्खा जन्मुक्ती मोर्चा पर गरबडियों का आरोप लगा था जिसके बाद सरकार ने जी टिये के स्पेशल आडिट का आदेश दिया था आडिट के आदेश का जी जी एम ने विरोध किया था दूसरा सबसे बड़ा कारण है बांगला भाशा मई 2017 में ममता सरकार ने राज्य के सभी स्कूलों में दसवी तक बांगला भाशा को अनिवारे कर दिया था जिसका विरोध गोर्खा जन्मुक्ती मोर्चा ने किया था हाला कि विरोध के बाद ममता सरकार ने चुनिंदा हिल स्टेशन्स में बंगला की अनिबारेता खत्म करने का आदेश दिया था नहीं किया और उसके बावजूद गोली चलाई बलका प्रयोग करके तो ये दुर्भागे जनक तो है ही इल्लीगल है एसस एहलुवालिया का आरोप है कि केंडर सरकार की ओर से दो बार राज्य सरकार को बातचीत के लिए बुलाए गया लेकिन दारज्यलिंग के हालाद पर चर्चा के लिए ममता बनर जी ने दो टूक मना कर दिया और जुलस्ते दारज्यलिंग को छोड़ ममता नीदरलेंड रवाना हो गई उनाइटेड नेशन का एक पंक्षन है जिसको अटेंड करने गई है धोकाधड़ी करके कोई पुरुष्कार लेने गई है पर उनको यूएन के चार्टर को भी पढ़ना चाहिए समझना चाहिए कि यूएन के चार्टर में हूमन राइट्स का भी डिकलेरेशन है उसके कोव बीजेपी के आरोप पर टीमसी ने कोई आधिकारिक बयान अब तक नहीं दिया इस बीच दार्जलिंग के हालात बद से बदतर होती गए CRPF की तेनाती की गई है लेकिन हिंसा अब भी रुपने का नाम नहीं ले रही देपजानी चोबे, न्यूज नीशन दार्जली तो 1980 में पहली बार सुभाश घिर सिंग जिन्होंने गोर्खा लैंड की कल्पना की वैसे कल्पना कभी हकिकत की शकल तो अक्तियार नहीं कर पाई लेकिन इसको लेकर, तब से लेकर अब तक आंदोलन लगातार हो रहे है गोर्खा लैंड, यानि पश्चम बंगाल के वो इलाके जो नेपाल और भूटान की सीमा से सटे हैं इन इलाकों में रहने वाली आबादी का एक बड़ा हिस्सा गोर्खा है जो ज्यादा तर नेपाल से पलायन करके दार्जुलिंग, कलिमपोंग, कुरसियांग और उसके आसपास के इलाकों में बसे हैं यही गोर्खा भाशाई आधार पर अपने लिए एक अलग राज्य की मांग पिछले कई सालों से कर रहे हैं जिसको गोर्खा लैंड का नाम देने की मांग है गोर्खा लैंड के तहट पश्चिम बंगाल के दार्जुलिंग, कुरसियांग, कलिमपोंग, सिलिगुडी, भक्तिनगर, मालबाजार, नगरकटा, चालसा, बानरहाट, जैगाउ, बीरपाडा, कालचीनी, मदारीहाट और कुमार ग्राम जैसे 14 इलाकों को शामिल करने की मा 200 वर्ग किलोमीटर है, 20 लाक की कुल आबादी में लेपचा और भूटिया समुदायों को मिलाकर गोर्खाओं की आबादी 80 प्रत्रशत है, लेकिन सिलिगुडी अनुमंडल की 8 लाक की आबादी में 80 पीसदी बंगाली है, मालबाजार और नगरकटा में सिर्फ 30 पीसदी ग निपाली भाषा बोलते हैं और दूसरे नंबर पर बंगाली भाषा है, आकड़ों से साफ है कि जी जे एम की मांग का आधार पूरी तरह मजबूत नहीं है, और यही कारण है कि गोर्खा लैंड की कलपना हकीकत की शकल अख्तियार नहीं कर सकी है, गोर्खा जन्मुक्ती मो से जादा इंतजार है, वो यह है कि दारजलिंग की जो अभी हाकिकत है, वो कब बदलेगी, इस कारेकर में फिलाल इतना ही आप मने रहे हैं निउस नेशन के साथ, क्योंकि खबरों का सिलसला यहां कभी नहीं नहीं थाूरा